नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है।
दोस्तों, भारत के लिए एक बहुत ही बुरी खबर आ रही है रूस से। दरअसल बात यह है कि भारत के कुछ यूथ हैं, कुछ युवा हैं जो रूस चले गए थे और रूस ने उन युवाओं को दूसरी किसी नौकरी में रखने की जगह उनको बैटल फील्ड में डायरेक्ट भेज दिया है यूक्रेन से लड़ाई करने के लिए। आइए दोस्तों, मैं बात बताता हूँ पूरी विस्तार से कि एक्चुअल में हुआ क्या है। दरअसल दोस्तों, रूस और यूक्रेन के बीच में दो सालों दो साल से एक युद्ध चल रहा है। फरवरी 2022 में वो युद्ध स्टार्ट हुआ था, जो अभी भी चल रहा है, दो साल कंप्लीट हो गए। तो रूस को कुछ सैनिकों की कमी पड़ रही है, तो वो चाहते हैं कि कोई लोग उनकी तरफ से आके लड़े, लेकिन उन्होंने ऐसा किया तो, लेकिन किसी भी फॉर्मल तरीके से नहीं, गलत तरीके से बुलाकर लोगों को लड़वा रहे हैं। अब हुआ क्या है, दरअसल दोस्तों भारत के कई राज्य हैं, जैसे कि कर्नाटक, तेलंगाना, गुजरात, उत्तर प्रदेश, जम्मू, तो इन पंजाब, कुछ ऐसे राज्यों के लोग वहाँ पर रूस गए हुए हैं और उनको गलत तरीके से वहाँ पर ले जाया गया है और उनसे ज़बरदस्ती बैटल फील्ड में उतरवा दिया गया। अब इसको कैसे किया गया, दरअसल ये खबर अभी तीन दिन पहले द हिंदू में आई थी न्यूज। उसमें क्या था कि एक पर्सन, तीन चार पर्सन है टोटल, वो दुबई में जॉब करते हैं, एक तेलंगाना का रहने वाला है और तीन कर्नाटका के रहने वाले हैं। ये यहाँ पे जॉब करते हैं, वहाँ पर इनको एक एजेंट मिलता है, वो इनसे कहता है कि आप यहाँ पे जो भी जॉब कर रहे हो, मैं आपको इससे अच्छी सैलरी दिलवा देता हूँ रूस में, और आप वहाँ पे आराम से जॉब करिए सिक्योरिटी पर्सनल की। सिक्योरिटी पर्सनल जो, जो एक मतलब किसी जगह की पहरेदारी करते हैं, वो जॉब। तो इन लोगों ने कहा कि ओके, अब इन लोगों ने ओके बोल दिया और इनको ये भी बोला गया था कि आपको दो लाख रुपए पर मंथ मिलेगा सैलरी। तो ये पिछले साल दुबई से आ गए इंडिया, और इंडिया के चेन्नई एयरपोर्ट से ये रूस चले गए सभी लोग वहाँ पे जॉब के लिए, और इनको वहाँ पे ले जाया गया और इनसे फिर वहाँ पे सिक्योरिटी पर्सनल का काम ना करा करके इनसे काम कराया गया बैटल फील्ड में, सीधे लड़ाई करवाई जा रही है। और अब ये सब वहाँ पर परेशान है। इन्होंने वहाँ से वीडियोस बनाकर भेजे हैं अपनी फैमिली को कि प्लीज़ हमें बचा लीजिए। इन्होंने कांटेक्ट करने की कोशिश करी है भारत के एम्बेसी में, लेकिन इनको अभी वहाँ से कोई रिस्पांस हो नहीं पाया, ये कनेक्ट नहीं कर पाए हैं। ये तो केस एक था, ऐसे ही एक केस। और आपको एक चीज़ और बता दें, इनको जिस एजेंट ने वहाँ पर भेजा है उस एजेंट ने इन एक एक पर्सनल से साढ़े तीन तीन लाख रुपए लिए, मतलब चौदह लाख रुपए लगभग ले लिए इनसे।
सिर्फ रूस पहुंचाने के, और ये गलत तरीके से किसी तरह से पहुँच गया, वहाँ पे अब ये लड़ाई कर रहे हैं। ऐसे ही एक केस उत्तर प्रदेश का भी सामने आया है। उत्तर प्रदेश का केस ये है कि जो युवा था इसको बोला गया कि आपको वहाँ पे जाना है और सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी करनी है, सिक्योरिटी के लिए काम करना है, और आपको एक लाख पचानवे हज़ार रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिलेगी और पचास हज़ार रुपये का बोनस मिलेगा हर महीने। तो इनको यहाँ गलत तरीके से लेकर चले गए और वहाँ पहुँचने, अच्छा इनको जो लेकर गए हैं ये कोई जॉब का वीज़ा नहीं था, इनको विजिटर वीज़ा पे ले गए इन सभी को, विजिटर की घूमने जा रहे हैं, लेकिन इनको वहाँ पे जॉब कराई जा रही है इस तरह की, लेकर चले गए और सीधे इनको युद्ध फील्ड में पहुँचा दिया गया कि यूक्रेन से आप लड़ाई करिए। अब ये वहाँ पर पहुँचने के बाद अपने को ठगा सा महसूस कर रहे हैं सभी लोग। अब उसकी जांच पड़ताल हो रही है कि इनको वहाँ जो भेजा गया है वो किसने भेजा है। तो अभी जो एजेंट इनको वहाँ पर भेजा हुआ है उसका नाम फैसल खान के नाम से आ रहा है सामने, कि फैसल खान नामक एक एजेंट है, उन्होंने इनको रूस में पहुंचाया है। तो रूस को ऐसा नहीं करना चाहिए, इससे भारत और रूस के रिश्तों में ज़रूर दरार आएगी, कुछ दिक्कतें आएंगी। और इसके जो चीज़ हैं इसके लिए भारत सरकार को भी जवाब देना चाहिए कि ऐसा कैसे हो गया, भारत सरकार को भी इंटरवेन करना चाहिए। देखते हैं दोस्तों क्या होता है। इस इस मुद्दे को सांसद अपने असदुद्दीन ओवैसी हैं जो हैदराबाद से सांसद हैं, A I M I M party के चीफ भी हैं ये, उन्होंने ये बात भारत सरकार के सामने रखी है। अब जवाब अभी देखना है कि क्या आता है, भारत सरकार उसके लिए क्या कदम उठाती है। दोस्तों कुछ इससे अपडेटेड वीडियो, कोई डेवलपमेंट आती है तो मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। Thank you.
दोस्तों आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।